Hello everyone, my name is Hitendra Chaudhary and welcome to all of you to this session, जहां पे आज हम लोग करने वाले हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की NCERT का यूनिट नंबर थ्री, चैप्टर नंबर फोर, जिसका टाइटल है Human Development. देखिए, इस चैप्टर में हम लोग अपने जीएस पेपर थ्री का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं, जहां पे हम लोग Human Development के बारे में पढ़ते हैं, ग्रोथ के बारे में पढ़ेंगे, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है, उसको मेजर कैसे किया जाता है। तो डेवलपमेंट और ग्रोथ के रिगार्डिंग आज हम लोग सारी की सारी डायमेंशंस इस चैप्टर के अंदर कवर करने वाले हैं। तो ज्यादा डिले बिल्कुल नहीं करते हैं, सीधा करते हैं काम की बात। तो चैप्टर के स्टार्टिंग में देखिए, आप सभी ने ग्रोथ और डेवलपमेंट इन वर्ड्स को पहले भी सुना होगा। बहुत बार हम लोग ग्रोथ को और डेवलपमेंट को इंटरचेंजेबली भी यूज करते हैं, मतलब एज अ सिनोनिम भी यूज करते हैं। लेकिन जब आप थोड़ा सा डीप जाते हो ना, आप जब इस मीनिंग को थोड़ा सा एक्स्ट्रा समझने की कोशिश करते हो, तो आपको समझ में आता है कि ग्रोथ अलग होती है, डेवलपमेंट अलग होती है। दोनों में थोड़ा सा फर्क होता है। हालांकि ग्रोथ और डेवलपमेंट दोनों का मतलब होता है चेंज, चीजें चेंज होती हैं, ठीक है। अब वो चेंज प्लस होता है या वो चेंज माइनस होता है, वो उस चेंज की क्वालिटी कैसी है, उस चेंज की क्वांटिटी कैसी है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि हम लोग ग्रोथ की बात कर रहे हैं या डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं। एक सीधा सा एग्जांपल देता हूं। मान लो कोई प्लांट है, ठीक है, तो हर छह महीने के बाद उस प्लांट की हाइट ग्रो होती है, हाइट बढ़ती है, जिसे हम लोग कहते हैं कि आपका जो पेड़ है वो ग्रो कर रहा है। हम ये नहीं कहते कि आपके पेड़ के अंदर डेवलपमेंट हो गई है, नो, वहां पे ग्रोथ वर्ड का यूज करते हैं, क्योंकि आप एग्जैक्टली बता सकते हो कि इस पेड़ की हाइट कितने सेंटीमीटर, कितने इंच इंक्रीज हुई है, तो आप ग्रोथ को मेजर कर सकते हो। जैसे मान लो किसी सिटी की पॉपुलेशन पहले दस हजार थी पांच साल पहले, आज उसकी, उसकी पॉपुलेशन पंद्रह हजार है, तो आप कह सकते हो कि उस सिटी की पॉपुलेशन ग्रो हुई है, क्योंकि आप उसको मेजर कर सकते हो पर्टिकुलर क्वांटिटी के अंदर, है ना। अब अगली बात पे आइए। जैसे मान लो आप अभी कॉलेज से पास आउट हुए, you are just a student, और आपने जो है UPSC की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दिया। तो जब आप UPSC की प्रिपरेशन करना स्टार्ट करते हो, आप सीरियस कैंडिडेट होते हो, आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो, क्लासेस करते हो, दूसरों के विचार को सुनते हो, समझते हो, तो आपकी जो सोच है ना, आपका जो इंटेलेक्ट है वो डेवलप होता है। अभी आप ग्रो नहीं कर रहे हो, अभी आपकी डेवलपमेंट हो रही है, आपकी पर्सनैलिटी की डेवलपमेंट होती है, आप किस तरह से सोचते हो, किस तरह से आपका जो एटीट्यूड चेंज होता है, उसे कहते हैं डेवलपमेंट। अब आप उसको किसी क्वांटिटी में मेजर नहीं कर सकते, नो, है ना। जैसे आपने अपनी हाइट को मेजर किया था, यहां पे ये एक क्वालिटेटिव चीज है कि हाँ भैया आपकी पर्सनैलिटी की डेवलपमेंट हुई है। सो ये थोड़ा सा इनके अंदर फर्क होता है, तो हम देखने की कोशिश करेंगे कि इनके एक्चुअली बीच में एक्चुअली में फर्क क्या होता है। तो ग्रोथ और डेवलपमेंट हमारे पास दो चीजें हैं। कहता है ग्रोथ और डेवलपमेंट दोनों का मतलब होता है चेंज, है ना। तो क्वांटिटेटिवली हो चाहे वो क्वालिटेटिवली हो, दोनों में होता है चेंज। अब कहता है कि ग्रोथ जो होती है ना वो क्वांटिटेटिव होती है, ठीक है, पर्टिकुलर क्वांटिटी होती है उसकी, किलोग्राम, लीटर, मीटर, जितनी भी आपको करना है ना उसको हम लोग मेजर कर सकते हैं। और ये वैल्यू न्यूट्रल होती है, इसके अंदर कोई वैल्यू अटैच नहीं होती है। वैल्यू का मतलब जैसे किसी चीज़ को आप ज़्यादा प्रेफरेंस देते हो, कम प्रेफरेंस देते हो, तो काफ़ी सब्जेक्टिव चीज़ें होती हैं, मेजर नहीं कर सकते। क्वांटिटेटिव का मतलब होता है कि ये जो है फैक्चुअल बेसिस पे ज़्यादा जो है डिपेंड करती है रादर देन द सब्जेक्टिव, ठीक है। कहता है अब ये ग्रोथ जो है वो पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। मतलब जैसे पॉपुलेशन वाला आप एग्जांपल ले सकते हो, अगर पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है तो मतलब ग्रोथ पॉजिटिव है, पॉपुलेशन अगर डिक्रीज हुई है तो ग्रोथ मतलब नेगेटिव है। ये मतलब होता है आपका ग्रोथ का। जैसे जब हम लोग जीडीपी की बात करते हैं, ठीक है, जब हम लोग जीडीपी की बात करते हैं तो आपकी जीडीपी या तो इंक्रीज होती है या डिक्रीज होती है। तो जब जीडीपी इंक्रीज होती है तो हम लोग कहते हैं कि इकोनॉमी ग्रो कर रही है, पॉजिटिव ग्रो कर रही है। और जब जीडीपी नेगेटिव जाती है तो हम लोग कहते हैं जीडीपी नेगेटिव हो गई है, तो क्योंकि उसे हम लोग क्वांटिटी के अंदर मेजर कर सकते हैं, तो या तो वो पॉजिटिव होगा या फिर वो नेगेटिव होगा, इसे कहते हैं ग्रोथ। अब बात करते हैं डेवलपमेंट के बारे में। डेवलपमेंट दोस्तों एक क्वालिटेटिव चेंज होता है, उसकी क्वालिटी में चेंज होती है, जैसे आपकी पर्सनैलिटी जो है चेंज होती है, और यह हमेशा वैल्यू पॉजिटिव होता है। कोई भी डेवलपमेंट नेगेटिव नहीं हो सकती। डेवलपमेंट का वर्ड का मतलब ही पॉजिटिव होता है, तो इसको हम लोग नेगेटिवली यूज नहीं कर सकते। जैसे मान लो आपको मैं एग्जांपल लेता हूँ, मान लो किसी सिटी का हम लोग एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। अब पहले जो है उस सिटी के अंदर जो लोगों का हेल्थ लेवल था वो काफ़ी कम था, इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफ़ी वीक था, लोगों की एजुकेशन का जो वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर था वो भी काफ़ी वीक था, सड़कें भी के अंदर जो है गड्ढे पड़े हुए थे, वीमेन एम्पावरमेंट भी नहीं था, ठीक है। तो काफ़ी बैकवर्ड जो है स्थिति थी उस पर्टिकुलर सिटी की। लेकिन जब सरकार ने वहाँ पे स्टेप्स लिए, पॉलिसीज वगैरह बनाई, तो लोगों का एजुकेशन का लेवल इंक्रीज हुआ, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हुआ, वीमेन एम्पावरमेंट हुआ, साफ सफाई वहाँ पे रहने लगी। तो हम लोग क्या बोलेंगे, हम कहेंगे कि इस सिटी ने काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट की है, सिटी काफ़ी डेवलप हो गई है, ऐसा बोलते हैं ना। तो क्योंकि वो पॉजिटिव कॉन्सेप्ट होता है। लेकिन मान लो पहले कोई सिटी बहुत ही अच्छी रही होगी, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर सब कुछ बढ़िया था वहाँ पे, लेकिन बाद में वहाँ पे जो है पॉलिटिकल टर्मोइल हो गया, टेररिस्ट अटैक हो गया, कुछ भी हो सकता है, तो उस सिटी की जो है हालत काफ़ी खराब हो गई। तो हम ये नहीं कहेंगे कि यार इसकी तो काफ़ी नेगेटिव डेवलपमेंट हुई है, नो, उस वर्ड का हम लोग वहां पे यूज ही नहीं करेंगे। हाँ, हम ये कह सकते हैं कि पहले ये सिटी डेवलप्ड थी, अभी ये सिटी जो है धीरे-धीरे बैकवर्ड हो रही है, लेकिन हम ये कभी नहीं कहेंगे कि इस सिटी की डेवलपमेंट नेगेटिव हो गई है, क्योंकि डेवलपमेंट वर्ड नेगेटिव है ही नहीं, हमेशा पॉजिटिव में ही यूज होता है। तो ये जो पूरा चैप्टर रहने वाला है बेसिकली काफी सब्जेक्टिव रहने वाला है, फैक्चुअल चीजें नहीं है यहाँ पे, सब समझने की चीजें हैं, अंडरस्टैंड करने की चीजें हैं। और इसी तरह के जो क्वेश्चन है ना मेंस में यहाँ पे ज्यादा क्वेश्चन इसीलिए पूछे जाते हैं। तो जो चीजें सब्जेक्टिव होती हैं मेंस में बहुत काम आती हैं, ठीक है। तो ये आपकी हमेशा वैल्यू पॉजिटिव होती है, ठीक है, वैल्यू नेगेटिव कभी नहीं होगा। This means that the development cannot take place unless there is an increment or addition to the existing conditions. मतलब जब तक उसके अंदर जो प्रेजेंट जो कंडीशंस थी या पास्ट की जो कंडीशंस थी, जबकि उस, जब तक उसके अंदर इंक्रीमेंट नहीं होगा या कुछ ना कुछ उसके अंदर ऐड नहीं होगा तो हम उसको डेवलपमेंट नहीं बोल सकते, क्योंकि डेवलपमेंट का मतलब ही होता है ऐड करना, सब्ट्रैक्ट करना कभी भी डेवलपमेंट का मीनिंग नहीं हो सकता। तो development occurs when positive growth take place. तो जब पॉजिटिव ग्रोथ होगी, मतलब जब उसके अंदर इंक्रीमेंट होगा, तभी डेवलपमेंट हो सकता है। नेगेटिव ग्रोथ में कभी भी डेवलपमेंट नहीं हो सकता। अब यहां पे एक चीज देखिए, अगला जो पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट है, कहता है the positive growth does not always lead to the development. अगर किसी जगह की पॉजिटिव ग्रोथ हो रही है, इसका मतलब यह नहीं है कि हमेशा वहां पे डेवलपमेंट होगा। हालांकि जब पॉजिटिव ग्रोथ होती है तो वो एक डेवलपमेंट का साइन हो सकता है। तो पॉजिटिव ग्रोथ से डेवलपमेंट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। जैसे आपके एग्जांपल देता हूं, मान लो किसी कंट्री की जीडीपी इंक्रीज हुई है, इसका मतलब ग्रोथ तो वहां पे हुई है। अब जब वहां की जीडीपी ग्रो होगी तो सरकार के पास काफी इनकम आएगी। उस इनकम को अगर सरकार हेल्थ के ऊपर खर्चा करती है, एजुकेशन के ऊपर खर्च करती है, वीमेन एम्पावरमेंट के ऊपर खर्च करती है, इसका मतलब वहां पे डेवलपमेंट हो रहा है। तो उस केस में पहली, पहले केस में पॉजिटिव ग्रोथ मतलब डेवलपमेंट, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। जैसे आप मिडिल ईस्ट का एग्जाम्पल ले लीजिए या किसी भी और कंट्री का एग्जाम्पल ले सकते हो। मान लो वहां के सारे के सारे जो रिसोर्सेज है कुछ लोगों के हाथ में है, या फिर मान लो वहां की जीडीपी इंक्रीज हो रही है। अब जीडीपी इंक्रीज होने का मतलब ये है कि वहां पे गुड्स और सर्विसेज के जो है वो इंक्रीज हो रही हैं। अब ये जरूरी नहीं कि वहां की सरकार उस एक्स्ट्रा पैसे को हेल्थ के ऊपर खर्च करे, एजुकेशन के ऊपर खर्च करे, वीमेन एम्पावरमेंट के ऊपर खर्च करे, ओल्ड एज पीपल के ऊपर खर्च करे, वेलफेयर के ऊपर खर्च करे, ऐसा जरूरी तो नहीं। तो ऐसा जरूरी तो नहीं कि हमेशा ग्रोथ से डेवलपमेंट ही होगा। ग्रोथ से डेवलपमेंट तभी होता है जब आप उसको डेवलपमेंट वाले एरिया में खर्च करते हो।
तो ग्रोथ डेवलपमेंट का एक पॉइंट हो सकता है, लेकिन क्या डेवलपमेंट सिर्फ और सिर्फ ग्रोथ के ऊपर डिपेंड करती है, ऐसा जरूरी नहीं है। Development occurs when there is positive change in quality. ठीक है, जब क्वालिटी के अंदर चेंज होता है उसे हम लोग डेवलपमेंट कहते हैं। जब क्वांटिटी के अंदर चेंज होता है, जैसे जीडीपी का हम लोगों ने एग्जांपल दिया, तो उसे हम लोग डेवलपमेंट नहीं कह सकते। हाँ, लेकिन जो हायर जीडीपी आपकी होती है ना, वो डेवलपमेंट में कन्वर्ट हो सकती है, लेकिन जरूरी नहीं है कि हमेशा हाई जीडीपी आपकी डेवलपमेंट में, मतलब डेवलपमेंट होगा ही। इसका एग्जांपल मैं आपको दूंगा, बांग्लादेश का एग्जांपल दूंगा, ठीक है, थोड़ा सा मेरे साथ बने रहिए। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे इन्होंने कहा है कि अगर किसी सिटी की पॉपुलेशन एक लाख से दो लाख हो जाती है, इसका मतलब वो सिटी की पॉपुलेशन ग्रो हो रही है। लेकिन मान लो वहां पे बेसिक जो सर्विसेज हैं, जैसे वहां पे हाउसिंग है, एजुकेशन है, हेल्थ है, अगर वो चीज़ें भी अगर वहां पे इंक्रीज हो रही हैं तभी ग्रोथ का मतलब डेवलपमेंट होता है। अगर बेसिक सर्विसेज इंक्रीज नहीं हो रही हैं तो उस समय हम लोग ग्रोथ को डेवलपमेंट नहीं कह सकते। तो हम सिर्फ यहाँ से एक ही लेसन लेके जाएंगे, that growth does not always lead to growth does not always lead to development. ठीक है, ये पॉइंट आप अपने नोटबुक में लिख सकते हो। ऑल दो, ये भी लिख सकते हो, although growth, positive growth लिखोगे यहाँ पे, although positive growth is the main ingredient, the main ingredient for the development. ठीक है, तो ये चीजें आप अपनी नोटबुक में लिख सकते हो। Although growth is the main ingredient for the development, rather growth does not always lead to development. Growth leads to development only when government of the day spends the money for the development or to increase the quality of the particular area. ठीक है, उसके बारे में बात करता है, कहता है growth did not really mean much change in the lives of the most people. ठीक है, मतलब सीधी सी बात है, मतलब आप ये समझ, जैसे मिडिल ईस्ट का एग्जांपल देख सकते हो, मिडिल ईस्ट में बहुत सारी ग्रोथ है, लेकिन जरूरी नहीं है कि मिडिल ईस्ट में डेवलपमेंट भी हो। मिडिल ईस्ट में जो हेल्थ है, वहाँ की जो एजुकेशन है, वीमेन जो राइट्स हैं, पॉलिटिकल जो राइट्स हैं, वो बहुत अच्छे नहीं हैं। इसका मतलब वहाँ पे ग्रोथ तो हो रही है क्योंकि उनकी इनकम लगातार इंक्रीज हो रही है, लेकिन डेवलपमेंट जरूरी नहीं है। वहीं आप एग्जाम्पल बांग्लादेश का ले सकते हो। बांग्लादेश एक बहुत ही पुअर कंट्री है, उनकी पर कैपिटा इनकम भी बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन अगर आप बांग्लादेश के सोशल इंडिकेटर को अगर देखोगे, अगर उनके हेल्थ इंडिकेटर्स को देखोगे, उनके, अ, जो है एजुकेशन इंडिकेटर्स को देखोगे, वीमेन पार्टिसिपेशन को अगर आप कंपेयर करोगे तो वो इंडिया से काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो इसका मतलब डेवलपमेंट के मामले में वो हमसे बेटर हैं, हालांकि उनकी जीडीपी हम लोगों से शायद उतनी अच्छी ना हो, ठीक है। हालांकि पर कैपिटा इनकम जो बांग्लादेश की है वो इंडिया से ज़्यादा है, बट ओवरऑल जीडीपी काफ़ी कम है इंडिया से, ठीक है। आगे भी उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। कहता है the idea that the quality of the people, quality of people का क्या मतलब होता है? What is the meaning of the quality of the people, quality of the life, क्या मतलब होता है क्वालिटी ऑफ लाइफ का? क्वालिटी ऑफ लाइफ का मतलब होता है अपॉर्चुनिटीज, हर चीज में जो आपको क्या वहां पे इक्वल अपॉर्चुनिटी है कि नहीं है। आप जब कॉलेज से निकलते हो, आप जॉब सीक करते हो, ढूंढ रहे हो जॉब को, तो क्या आपको जॉब की अपॉर्चुनिटी मिलती है कि नहीं मिलती है? ये मतलब होता है क्वालिटी ऑफ लाइफ का। फ्रीडम, क्या आपको एनफ फ्रीडम है कि नहीं है? जैसे मिडिल ईस्ट की बात करो, वहां पे वीमेन को बहुत सारी फ्रीडम्स नहीं है, हालांकि उनके पास पैसा है लेकिन फ्रीडम नहीं है। क्योंकि फ्रीडम नहीं है इसलिए उनके पास क्वालिटी ऑफ लाइफ भी नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ चीजें होती हैं जो आपकी डेवलपमेंट को डिसाइड करती हैं, ठीक है। कहता है these ideas were clearly spelled out for the first time in the late eighties and the early nineties. पहले पता क्या होता था, पहले हम लोग सिर्फ और सिर्फ जीडीपी ग्रोथ के ऊपर फोकस करते थे, लेकिन जीडीपी एक जो फैक्टर है ना, उससे ग्रोथ का तो पता चलता है लेकिन डेवलपमेंट का नहीं पता चलता। जीडीपी से आप ये तो बता सकते हो कि उस कंट्री के अंदर कितनी चीजें प्रोड्यूस हो रही हैं, लेकिन जीडीपी से आप ये नहीं बता सकते कि वो जो चीजें प्रोड्यूस हो रही हैं वो कितना डिस्ट्रीब्यूट हो रही हैं, रिच के बीच में और पुअर के बीच में कितना गैप है, वो नहीं बताता है जीडीपी। जीडीपी आपको ये भी नहीं बताता कि वहां पे एनवायरनमेंट का कितना डिस्ट्रक्शन हो रहा है, ये सब चीजें आपको जीडीपी नहीं बताता है। जीडीपी सिर्फ और सिर्फ आपको वहां की इनकम के बारे में बताता है, ओवरऑल आउटपुट के बारे में बताता है। तो इसका मतलब जीडीपी के अंदर बहुत सारे ड्रॉबैक्स हैं। तो पहले तो हम लोग सिर्फ जीडीपी को ही मेजर करते थे, लेकिन नाइन, लेट एटीज और अर्ली नाइन्टीज, मतलब नाइनटीन, नाइनटीन नाइन्टीज की बात करता है वो, उस समय हम लोगों ने ये सोचा कि भैया GDP is not enough, we need to find some other ways so that we can you know improve the drawbacks of the GDP. तो जीडीपी के अंदर जो, जो कमियां थी उसको दूर करने के लिए हम लोगों ने डेवलपमेंट करने के बारे में सोचा। और यहाँ पे जो दो बहुत प्रोमिनेंट जो नाम है वो आपको याद करने पड़ेंगे। पहला नाम है महमूब, महबूब उल हक और दूसरा नाम है अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन को कौन नहीं जानता, महबूब हक को कौन नहीं जानता। भैया अमर्त्य सेन को जो है एक नोबेल लॉरिएट भी है और भारत रत्न भी इनको मिला हुआ है। उसी तरह से जो महबूब उल हक हैं ये पाकिस्तान के बहुत ही जाने माने इकोनॉमिस्ट हैं और ये दोनों हैं फ्रेंड, मतलब अभी तो इनकी डेथ हो गया है महबूब हक की, पर these they were very close friends. तो इन्होंने ये सोचा कि जीडीपी इज नॉट एनफ, तो क्यों ना हम एक ऐसा नया फॉर्मूला निकालें जिससे हम लोग जो है जीडीपी को रिप्लेस कर सकें, या फिर हम लोग कोई ऐसा इंडेक्स निकालें जिससे हम लोग डेवलपमेंट को मेजर कर सकें रादर देन द ग्रोथ। तो इन्होंने ग्रोथ से डेवलपमेंट के ऊपर शिफ्ट किया, ठीक है, उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो कंसेप्ट जो Human Development है वो सबसे पहले डॉक्टर महबूब उल हक ने उसको प्रोपाउंड किया। उसके साथ अमर्त्य सेन के साथ इनकी दोस्ती थी, तो अमर्त्य सेन ने भी इस पर काफी काम किया और दोनों ने मिलकर बाद में ये इंडेक्स लेके आए, ठीक है। क्या कहता है, a meaningful life is not just a long life. जैसा कि आनंद एक बहुत बढ़िया क्लासिकल मूवी है, इंडियन बॉलीवुड मूवी है, वहां पे जो उसका मेन कैरेक्टर होते हैं वो है राजेश खन्ना। राजेश खन्ना एक बात बोलता है कि जिंदगी लंबी नहीं, जिंदगी बड़ी होनी चाहिए। मतलब जिंदगी के अं-, के अंदर क्वालिटी होनी चाहिए, क्वांटिटी नहीं। लंबी नहीं, बड़ी होनी चाहिए। बड़ी मतलब उसके लाइफ का मीनिंग होना चाहिए, लाइफ में फ्रीडम होनी चाहिए, लाइफ में अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, आपकी अच्छी हेल्थ होनी चाहिए। वो मतलब होता है बड़ी लाइफ का, लंबी लाइफ का नहीं। तो यही कहता है इन्होंने, महबूब उल हक ने यही कहा, meaningful life is not just a long one. ठीक है, मीनिंगफुल लाइफ का मतलब होता है जब आपकी लाइफ में एक पर्पस होता है, जब आपकी अच्छी हेल्थ होती है, जब आप अपने टैलेंट को डेवलप कर सकते हो, आपको अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, जब आप सोसाइटी में प्रॉपर तरीके से पार्टिसिपेट कर सकते हो, जब आप अपने गोल्स को अचीव करने के लिए फ्रीडम आपके पास होती है, उसका मतलब होता है मीनिंगफुल लाइफ। सिर्फ और सिर्फ आप सत्तर साल, अस्सी साल, नब्बे साल, सौ साल, इतने साल अगर आप जीते हो, उसका मतलब मीनिंगफुल लाइफ नहीं है। भगत सिंह तो बहुत कम उम्र में ही उनको फांसी हो गई थी, लेकिन भगत सिंह की लाइफ जो है फुल ऑफ पर्पस थी, फुल ऑफ मीनिंग थी। लेकिन कितने सारे लोग हैं जो अस्सी नब्बे साल, हंड्रेड ईयर्स तक की पैदा होकर मर जाते हैं, कोई भी इनको नहीं जानता। तो लंबी लाइफ होना जरूरी नहीं है, ठीक है, लाइफ का मीनिंग होना चाहिए, लाइफ का पर्पस होना चाहिए। तो इन्होंने क्या किया, जीडीपी के अंदर जो कमियां थी उनको दूर करने के लिए इन्होंने एक इंडेक्स को इंट्रोड्यूस किया जिसे कहा जाता है Human Development इंडेक्स। तो जो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम है, इसने सबसे पहले इसको एडॉप्ट किया और यहां पे इन्होंने Human Development रिपोर्ट निकाली। तो हर साल यूएनडीपी एक Human Development रिपोर्ट निकालते हैं जिसके अंदर वो Human Development इंडेक्स निकालते हैं, ठीक है, और इस इंडेक्स में हर कंट्री को रैंक दिया जाता है, रैंक दिया जाता है। और इस इंडेक्स के अंदर जो है कई सारी चीजें इन्वॉल्व होती हैं, वो हम आगे, आगे थोड़े वाले आने वाले समय में देखेंगे, ठीक है। तो ये था कॉन्सेप्ट महबूब उल हक का। यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक कोट है, कोटेशन, आप इसको अपने एसे वगैरह में डेफिनेटली यूज कर सकते हो। महबूब उल हक का कोटेशन है, बहुत ही वर्ल्ड फेमस कोटेशन है। कहते हैं, you see things that are and ask why, I dream of things that never were and ask why not. मतलब आम आदमी और उनके सोचने में कितना फर्क है। आम आदमी जब भी किसी चीज को देखता है, ठीक है, तो सोचता है कि ये क्यों हुई है। जैसे एक छोटा बच्चा होता है ना, वो हर चीज के बारे में सोचता है कि क्यों हुई है, ये गाड़ी क्यों चल रही है, ये सूरज क्यों निकल रहा है, हवा क्यों चल रही है। वो एक जैसे बच्चे का दिमाग होता है। लेकिन ये कैसे सोचते हैं, ये सपना देखते हैं कि कोई चीज अगर नहीं है तो वो क्यों नहीं है। दोनों चीजों में कितना फर्क है, ठीक है। हवा चल रही है, मुझे फील हो रही है, मैं सोचता हूँ कि यार हवा क्यों चल रही है, लेकिन एक दूसरा इंसान है, वो सोचता है कि ये जो पक्षी उड़ रहे हैं, क्या इंसान भी ऐसे उड़ सकता है क्या, और अगर उड़ नहीं सकता तो क्यों नहीं उड़ सकता। मतलब I dream of things which are not available right now, but why they are not available और why those things are not possible, that is the difference, that is the difference. Amartya Sen ने भी यहाँ पे बहुत जबरदस्त कॉन्सेप्ट दिया। अमर्त्य सेन का कहने का मतलब ये था कि जो डेवलपमेंट होती है उसका जो कोर होता है डेवलपमेंट का, बैकबोन जो डेवलपमेंट की होती है वो होती है इंक्रीज इन फ्रीडम। अगर आप जब लोगों को फ्रीडम दोगे तो उनकी डेवलपमेंट खुद ब खुद हो जाती है। और वो फ्रीडम किस तरह की है, वो सिर्फ पॉलिटिकल फ्रीडम की बात नहीं करते हैं, सोशल फ्रीडम की बात भी करते हैं, इकोनॉमिक फ्रीडम की बात भी करते हैं। तो इंसान को फ्री होना चाहिए, उसके पास जो टैलेंट है उसको डेवलप करने का, उसको शो करने का कैपेसिटी होना चाहिए। अगर वो कोई जॉब सर्च कर रहा है तो उसके पास जॉब ढूँढने की अपॉर्चुनिटी भी होनी चाहिए। कोई कास्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, रिलीजन, रिलीजन के बेस पे किसी तरह का कोई भी बैरियर नहीं होना चाहिए। तो इंसान को पूरी तरह से फ्री होना चाहिए अपने एक्सप्रेशन को शो करने का। तो जब इंसान फ्री होता है तो उसको उसकी डेवलपमेंट होती है, ऐसा कहना है अमर्त्य सेन जी का, ठीक है। तो ये जो Human Development इंडेक्स है, हम यहाँ पे बेसिकली तीन चीजें इसके अंदर मेजर करते हैं। एक होती है हेल्थ, दूसरी होती है नॉलेज और तीसरी होती है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ठीक है। एचडीआई जो होता है Human Development इंडेक्स, तीन चीजों को मेजर करता है। हेल्थ की जब हम लोग बात करते हैं तो वो होता है life expectancy at birth, life expectancy at birth, तो इसे हेल्थ का पता चल जाता है। दूसरी होती है नॉलेज, नॉलेज मतलब एजुकेशन। एजुकेशन में दो इंडिकेटर्स होते हैं। पहला इंडिकेटर होता है एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ स्कूलिंग, दूसरा होता है mean years of schooling. Expected year of schooling का मतलब यह है कि जब वहां पे, अ, कोई आदमी स्कूल में कितने दिन एजुकेशन लेता है उसको मेजर करते हैं। और मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग मतलब एक्चुअल में आप कितने दिन स्कूल जाते हो, वो होता है मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग। तीसरा जो यहाँ पे इंडिकेटर होता है वो होता है standard of living. Standard of living का मतलब होता है पर कैपिटा इनकम। तो ये जब तीन चीजें आप मेजर करते हो तो आप एचडीआई कैलकुलेट करते हो, Human Development इंडेक्स। देखिए यहाँ पे हम लोगों ने पर कैपिटा इनकम को इंक्लूड किया हुआ है, क्योंकि पहले ही हम लोग इस बात को देख चुके हैं कि जब पॉजिटिव ग्रोथ होती है तो डेवलपमेंट होने के चांसेस भी काफी ज्यादा होते हैं। तो ये जो आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग यानी कि पर कैपिटा इनकम होती है, ये अकेला डिसाइड नहीं कर सकता डेवलपमेंट।
इसके साथ साथ हेल्थ और एजुकेशन, ये मतलब नॉलेज, ये दो बहुत बड़े इंडिकेटर होते हैं, और जब ये तीनों चीज मिक्स होती हैं तब जाके कहीं डेवलपमेंट होती है। तो सिर्फ एक चीज से काम नहीं चलेगा, ठीक है, उसके बारे में बात करते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए उन्होंने क्या कहा है, government of India has introduced Beti Bachao Beti Padhao programme to address the issue of decline in the child sex ratio. ठीक है, तो जब चाइल्ड सेक्स रेशियो डिक्लाइन होती है इसका मतलब ये है कि सोसाइटी में वीमेन का स्टेटस कम है। जिस सोसाइटी में चाइल्ड सेक्स रेशियो बहुत कम होता है वो, अ, मेल की फेवर में होता है, इसका मतलब वहां पे वीमेन एम्पावरमेंट नहीं है, वहां पे वीमेन के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है, वहां पे एंड यू नो, अ, वीमेन को एजुकेशन नहीं मिलती, वहां पे फीटिसाइड होता है, इन्फेंटिसाइड होता है। तो ये child sex ratio, overall sex ratio indicator होता है किसी भी सोसाइटी में वीमेन एम्पावरमेंट का। और इंडिया की सोसाइटी में अनफॉर्चुनेटली चाइल्ड सेक्स रेशियो काफी कम था, उसको इंप्रूव करने के लिए, वीमेन को एम्पावरमेंट करने के लिए, सेक्स रेशियो को इंप्रूव करने के लिए सरकार ने एक स्कीम चलाई जिसे कहा जाता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान। ये चलाई गई थी कहाँ पे, हरियाणा के पानीपत डिस्ट्रिक्ट से इसको चलाया गया था। और ये एक नेशनल प्रोग्राम है, कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में है, कौन ऑपरेट करता है, ministry of child and ministry of women and child development under human resource development and the health and family welfare. तो ये जो मिनिस्ट्री है वो इसको ऑपरेट करती है, आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चलिए आगे कहता है, देखिए, leading a long and healthy life, being able to gain knowledge and having enough means to able to live a decent life are the most important factor. देखिए उसी के बारे में बात करता है। लॉन्ग एंड हेल्दी लाइफ का मतलब क्या है, आपका हेल्थ वाला इंडिकेटर, नॉलेज वाले में जो है आपका नॉलेज वाला इंडिकेटर, और एनफ मीन्स का मतलब यह है कि आपका पर कैपिटा वाला इंडिकेटर। ये तीन, तीनों चीजें वहां पे डिसाइड करती हैं, ठीक है, कि वहां का डेवलपमेंट कैसा है। तो वही बार बार बात करता है education, health, access to resources. ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। Building people's capability in the area of health, education and access to resources is therefore important in enlarging their choices. जब लोगों के पास हेल्थ होगी, जब लोगों के पास एजुकेशन होगी, जब लोगों के पास ठीक ठाक पैसा होगा, तो लोगों की चॉइस भी इंक्रीज हो जाती है, मतलब उनको फ्रीडम मिलता है। और अमर्त्य सेन ने यही तो कहा है कि जब लोगों को फ्रीडम मिलता है इसका मतलब उनकी डेवलपमेंट होती है, और ये डिसाइड करती है हेल्थ के ऊपर। जैसे आपको एग्जांपल दूं, जैसे मान लो कोई अनएजुकेटेड चाइल्ड है जिसको एजुकेशन नहीं मिली, तो क्या अनएजुकेटेड चाइल्ड के पास चॉइस होती है डॉक्टर बनने की? उसके पास चॉइस ही नहीं होती, क्योंकि उसके पास एजुकेशन ही नहीं है।
Are you getting this point? तो जब आपने उसको हेल्थ नहीं, जब आपने उसको एजुकेशन ही नहीं दिया, तो आपने फ्यूचर में उस बच्चे की जो चॉइस थी उसको खत्म कर दिया, उसके फ्रीडम को खत्म कर दिया। इसका मतलब ये होता है। अब जब इंसान कोई गरीब होता है, पुअर होता है, तो क्या एक गरीब आदमी अगर वो कल को बीमार हो जाता है तो क्या वो महँगे दवाइयों को अफोर्ड कर सकता है? नहीं कर सकता। और क्योंकि वो दवाइयों को अफोर्ड नहीं कर सकता, इसीलिए उसकी हेल्थ और ज़्यादा डिटीरियोरेट हो जाती है और डेथ भी हो सकती है। तो जब उसके पास डिसेंट पैसा ही नहीं था तो अच्छे हॉस्पिटल में इलाज की जो उसकी चॉइस थी वो हम लोगों ने खत्म कर दिया। तो जब लोगों को आप हेल्थ, अच्छी हेल्थ नहीं दोगे, उनको अच्छी एजुकेशन नहीं दोगे और डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग नहीं दोगे, तो लोगों की फ्रीडम कर्टेल होती है। और फ्रीडम कर्टेल होने का मतलब है कि भैया उनके पास डेवलपमेंट नहीं है। तो सबसे जो इंपॉर्टेंट जो इंडिकेटर होते हैं डेवलपमेंट के, वो आपके यही होते हैं, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मतलब पैसा, हेल्थ, और दो तीसरा है एजुकेशन, ठीक है, जो कि Human Development इंडेक्स के अंदर कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। तो ये कहता है कि जो ह्यूमन जो डेवलपमेंट होती है इसके बेसिकली चार पिलर होते हैं, देयर आर फोर पिलर्स। कौन कौन से पिलर होते हैं? Equity, sustainability, productivity and empowerment. ये चार पॉइंट आपको एग्जैक्टली मेमोराइज होने चाहिए। आपके एग्जाम में यही चीज आपसे वो एग्जैक्टली पूछेगा, पूछेगा आपसे question, what do you mean by human development, ठीक है, discuss the four pillars of human development. सीधा क्वेश्चन आपसे वो पूछ सकता है, ज्यादा इस तरह से कोई डिटेल घुमा फिरा के नहीं पूछेगा, सीधा क्वेश्चन सीधा ही आपने आंसर देना है। इक्विटी, सस्टेनेबिलिटी, प्रोडक्टिविटी और एम्पावरमेंट। अब इक्विटी का मतलब क्या होता है? इक्विटी का मतलब होता है equal access to the opportunities available to everybody, equal irrespective of their gender, race, income, caste etcetera etcetera. तो मतलब सभी के पास इक्वल अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए। जैसे मान लो आप कॉलेज से निकलते हो तो आप जॉब सर्च करते हो या कोई आपको गवर्नमेंट जॉब सर्च करनी है, तो सभी के पास इक्वल अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए। किसी भी तरह का कास्ट के बेसिस पे, जेंडर के बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पे किसी तरह का कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। तो एक गरीब के पास, एक अमीर के पास, एक हायर कास्ट, लोअर कास्ट, सबके पास इक्वल अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए। इसको कहते हैं इक्विटी, ठीक है। तो आपका जो आर्टिकल 14 है, बेसिकली आर्टिकल 14 हमारा इसी के बारे में बात करता है। तो आर्टिकल 14 में हमारे यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट होते हैं, है ना। एक, एक कंसेप्ट होता है आपका, देखिए तो हम लोग रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं ना, इक्वालिटी फॉर एवरीबॉडी, है ना, सभी बराबर हैं। लेकिन दूसरी चीज होती है equal people are treated equally, equal people are treated equally. तो देखिए गरीब को और अमीर को आप इक्वल ट्रीट भी नहीं कर सकते। मान लो सरकार को टैक्स लगाना है तो वो गरीब के ऊपर अमीर के ऊपर बराबर टैक्स थोड़ी लगा सकती है। ये थोड़ी बोले कि सभी बराबर हैं, मैं तो सभी से बराबर टैक्स लूंगा। नो, जो लोग इक्वल लेवल पे होते हैं आप उनको उसी तरह से ट्रीट कीजिए और सभी को बराबर अपॉर्चुनिटी दीजिए, है ना। तो जैसे मान लो किसी ने कोई क्राइम कमिट कर दिया, है ना, मान लो किसी ने किसी का कोई मर्डर कर दिया, गरीब आदमी ने किया और अमीर आदमी ने किया, कानून दोनों के लिए बराबर है, उसके ऊपर भी वही धाराएं लगेंगी, उसके ऊपर भी वही कानून लागू होगा, दोनों को सजा भी सेम मिलती है। ये मतलब होता है आपका रूल ऑफ लॉ का, जो सबके लिए बराबर होता है, ठीक है। तो अपॉर्चुनिटी सबके पास बराबर होनी चाहिए, that is the meaning of equity. हालांकि बहुत बड़ा टॉपिक है, कभी सब्जेक्टिव है काफी, बाद में डिटेल में हम लोग इसको कर सकते हैं, वो सारी चीजें हैं, ठीक है। तो देखिए कहता है for example in any country it is interesting to see which group the most of the school dropouts belong to. अब ये देखिए इक्विटी की बात करता है, तो क्या हमारे समाज में सबको बराबर अपॉर्चुनिटी है कि नहीं है? इसका अगर आपको एग्जाम्पल जानना है तो आप जो है उन लोगों की लिस्ट निकालिए या उन लोगों को ऑब्जर्व कीजिए जिन्होंने स्कूल से ड्रॉप आउट किया है। आप ये चीज आप नोटिस करोगे कि ड्रॉप आउट करने वाले ज्यादातर लोग, मतलब जिन्होंने एजुकेशन पूरी नहीं किया, कोई पांचवी तक पढ़ा है, कोई आठवीं तक पढ़ा है, कोई दसवीं तक पढ़ा है, आपको ऐसा महसूस होगा, आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि ज्यादातर जिन लोगों ने ड्रॉप आउट किया है वो सोशली और इकोनॉमिकली बैकवर्ड ग्रुप से होते हैं। वो आपको लोअर कास्ट से मिलेंगे, है ना, ट्राइबल कम्युनिटी से मिलेंगे, या फिर वीमेन आपको मिलती हैं। हायर कास्ट और मेल हार्डली स्कूल से ड्रॉप आउट करते हैं, कोई चांस ऐसा होगा वो अपनी एजुकेशन पूरा करते हैं। तो इसका मतलब यह है कि हमारे पास इक्वल अपॉर्चुनिटी सोसाइटी में नहीं है, वीमेन के पास इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं है, lower caste, so called lower caste के पास इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं है, खास रिलीजन की किसी कम्युनिटी को जो है इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं है, जो कि काफी गलत है। इसी वजह से हमारी सोसाइटी की ओवरऑल डेवलपमेंट भी नहीं हो पा रही है, क्योंकि इक्वल अपॉर्चुनिटी ही नहीं है। दूसरा जो मतलब है वो है सस्टेनेबिलिटी का। सस्टेनेबिलिटी का मतलब होता है कंटिन्यूटी। अब अपॉर्चुनिटी तो मान लो आपने दे दिया, लेकिन वो अपॉर्चुनिटी आपके पास हमेशा होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि दो महीने तक अपॉर्चुनिटी आई उसके बाद जो है विंडो बंद हो गया। नो, अपॉर्चुनिटी जो है वो आपके पास हमेशा अवेलेबल होनी चाहिए, इस जनरेशन में भी, अगली जनरेशन में भी, उससे अगली जनरेशन में भी, ठीक है। कहता है, आ, कहता है all environmental, financial and the human resources must be used keeping in mind the future, है ना। आज जो हम चीजें यूज करते हैं इकोनॉमिकली, एनवायरमेंटली, वो इस तरह से यूज करनी चाहिए, सस्टेनेबल तरीके से यूज करनी चाहिए, ताकि आने वाली जो हमारी जनरेशंस हैं वो भी उनका प्रॉपर तरीके से यूज कर पाएं।
That is the meaning of sustainability. Sustainability means to meet the requirement of present generation without compromising the needs of the future generation. That is the meaning of sustainability. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो वही उसने एग्जांपल दिया है, अगर आप लड़कियों को स्कूल में भेजते हो, अगर आप लड़कियों को स्कूल में भेजते हो, उनकी एजुकेशन, एजुकेशन कंप्लीट करवाते हो, उनकी एजुकेशन के ऊपर इन्वेस्ट करते हो और उनको कल उनको अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, ठीक है, इसका मतलब वो डेवलपमेंट सस्टेनेबल डेवलपमेंट है। क्योंकि जब आप किसी वीमेन को एजुकेट करते हो तो आने वाली जनरेशंस भी एजुकेट होती हैं, तो आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करते हो, ठीक है, that is the meaning of sustainability. और जब आप इकोनॉमिक रिसोर्सेज का यूज करते हो उसको भी आप इसी तरह से यूज कीजिए कि भैया फ्यूचर में भी काम आएगा। अगर आप जंगलों की कटाई कर रहे हो, मान लो आपको लकड़ी चाहिए और आपको जंगल काटना ही है, तो उतने ही पेड़ और लगाइए ताकि फ्यूचर में आने वाली जनरेशंस को जब लकड़ी चाहिएगी तो वो कहाँ से लेंगे, है ना। ये मतलब होता है सस्टेनेबिलिटी का। अगली जो चीज होती है हमारे पास वो आती है कौन सी, प्रोडक्टिविटी, ठीक है। प्रोडक्टिविटी मतलब आप कितना प्रोड्यूस करते हो, that is the meaning of productivity. तो ह्यूमन लेबर की बात करता है, ह्यूमन वर्क की बात करता है, जो हम लोग फैक्ट्रीज में करते हैं, एग्रीकल्चर में करते हैं, बहुत सारा काम करते हैं लोग, है ना। That is the meaning of productivity. तो आपकी प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज होनी चाहिए, और प्रोडक्टिविटी तब इंक्रीज होगी जब आपके पास एजुकेशन होगा, जब आपके पास स्किल होगा, जब आपके पास बढ़िया हेल्थ फैसिलिटी होंगी, जब आपके पास जो है अच्छी नॉलेज होगी, तभी तो प्रोडक्टिव-, प्रोडक्टिविटी होगी ना, अदरवाइज तो प्रोडक्टिविटी नहीं होगी। तो that is also a measurement of the development, ठीक है। When people have skill, when they have education, only then they can increase their productivity, ठीक है। अगला जो हमारे पास फैक्टर है दैट इज एम्पावरमेंट। एम्पावरमेंट का मतलब होता है when people have power to make choices, when they can do or perform their duties according to their own choice, that is the meaning of empowerment. और एक ऐसे आएगा, ये आएगा फ्रीडम से आएगा, और आपकी जो कैपेबिलिटी है वो इंक्रीज होगी, गुड गवर्नेंस से आएगा। और जब सरकार पॉलिसी बनाती है तो वो पीपल ओरिएंटेड होनी चाहिए, उससे आती है एम्पावरमेंट। अब यहाँ पे हम लोग सिर्फ और सिर्फ वीमेन एम्पावरमेंट की ही बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे आप ओवरऑल एम्पावरमेंट की बात कर रहे हैं। हम यहाँ पे जो लोअर कास्ट पॉपुलेशन है उसकी बात भी कर रहे हैं, ट्राइबल कम्युनिटीज में उनकी बात भी कर रहे हैं, ठीक है। हर सेक्टर में हम लोग यहाँ पे एम्पावरमेंट की बात कर रहे हैं। तो मतलब आप लोगों को जब फ्रीडम देते हो, सरकार जब इन्वेस्ट करती है, people oriented service, services launch करती है या फिर पॉलिसीज बनाती है, उससे आती है सरकार, उससे आती है सोसाइटी के अंदर एम्पावरमेंट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कहता है कि अप्रोच टू Human Development, ठीक है। Human Development के अंदर कौन-कौन सी अप्रोच होती हैं, ठीक है, हम लोग ऑलरेडी इसको कर चुके हैं, दोबारा रिपीट हो गया ये। द इनकम अप्रोच, तीन अप्रोच होती है हमारे पास। पहली अप्रोच होती है तो Human Development को कैसे मेजर करें, ठीक है, तो पहले इसको कैसे मेजर करते थे, आज कैसे मेजर करते हैं, फ्यूचर में कैसे मेजर करेंगे, इसके बेसिकली चार तरीके होते हैं। पहला होता है इनकम अप्रोच, दूसरा होता है वेलफेयर अप्रोच, तीसरा होता है मिनिमम नीड अप्रोच और fourth one is capabilities approach. देखिए इस फिगर में अच्छे से बता रखा है यहाँ पे। इनकम अप्रोच में हम लोग क्या करते हैं, इनकम अप्रोच में हम लोग सिर्फ और सिर्फ ये मेजर करते हैं कि उसकी इनकम कितनी इंक्रीज हुई है। अगर इनकम इंक्रीज हुई है तो मतलब डेवलपमेंट भी हुआ होगा। तो ये एक जो है काफी पुराना मेजरमेंट है, आजकल इसको यूज नहीं करते हैं क्योंकि हमें पता है कि इनकम इंक्रीज होने का मतलब ये कतई नहीं कि डेवलपमेंट भी हो। ठीक है, तो ये होती है हमारी इनकम अप्रोच। इनकम अप्रोच में ऐसा माना जाता है, देखिए वैसे सबसे पुरानी अप्रोच है, ओल्ड, ओल्डेस्ट अप्रोच है। इनकम अप्रोच में यह माना जाता है कि जब आपके इनकम इंक्रीज होती है तो आपकी फ्रीडम भी इंक्रीज होती है, ऐसा माना जाता है इस अप्रोच में, जो कुछ हद तक सही भी है लेकिन हमेशा सही होगा ऐसी कोई जरूरी नहीं है। दूसरी अप्रोच होती है वेलफेयर अप्रोच। वेलफेयर अप्रोच का मतलब होता है, देखिए, approach looks at the human beings as the beneficiary और the targets of the all development activities, जिसमें हम लोगों को वेलफेयर करते हैं। सरकार जो है ऐसी स्कीम्स लगाती है जिसमें लोगों को वेलफेयर होता है, जैसे मनरेगा की आप बात करते हो, ठीक है, एलपीजी सिलेंडर आप जो है फ्री में देते हो, सब्सिडी देते हो, पेंशन देते हो, ओल्ड एज पेंशन देते हो, अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स देते हो, वो क्या है, वो सब वेलफेयर अप्रोच ही तो हैं। तो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर की बेसिकली वहां पे बात करता है। लेकिन जहां पे वेलफेयर अप्रोच होती है वहां पे लोग पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, है ना, लोग पार्टिसिपेट नहीं, मान लो आप किसी को सब्सिडी दे रहे हो तो वो उस काम में पार्टिसिपेट थोड़ी कर रहा है, आप उसको सब्सिडी इसलिए दे रहे हो क्योंकि वो कमजोर है। तो यहां पे जो लोग होते हैं वो पैसिव रिसिपिएंट्स होते हैं, मतलब उनको पैसा सिर्फ मिलता है, वेलफेयर मिलता है, उसको पाने के लिए वो एक्टिवली एंगेज नहीं होते हैं। जैसे मान लो ओल्ड एज का आप एग्जांपल ले लो, उनको दो हजार रुपये या पंद्रह सौ रुपये कितना भी पेंशन मिलता है। क्या ओल्ड एज में जो लोग हैं वो अभी प्रेजेंटली क्या वो इकोनॉमिकली एक्टिव हैं? नहीं है। उसके बावजूद भी हम उनको क्या दे रहे हैं, सपोर्ट दे रहे हैं ना। तो इसका मतलब they are the recipients without taking part in the active participation of economic development. ये होती है हमारी वेलफेयर अप्रोच। तीसरी जो हमारे पास अप्रोच होती है that is basic needs approach, जहां पे जो सरकार होती है वो ऐसे स्टेप उठाती है कि जिससे लोगों की कम से कम बेसिक नीड्स पूरी हो जाए, रोटी कपड़ा मकान, है ना। तो जो है इंटरनेशनल जो लेबर ऑर्गेनाइजेशन है उसने प्रपोज, इसको बेसिकली प्रपोज किया था। तो ये बात करता है छह बेसिक नीड्स के बारे में बात करता है। तो रोटी कपड़ा मकान तो इसके अंदर आ ही गया, ठीक है। Health, education, food, water supply, sanitation and housing, ये छह चीजें अगर किसी की आप कंप्लीट कर देते हो मतलब उसके पास बेसिक जीने लायक सुविधाएं हो जाती हैं। तो बेसिक नीड्स के बारे में बात करता है। अगली जो अप्रोच होती है दोस्तों वो होती है कैपेबिलिटी अप्रोच, जिसको अमर्त्य सेन सपोर्ट करते हैं। एक्चुअली इन्हीं से, इन्हीं से रिलेटेड है। ये बात करते हैं इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करते हैं कि ह्यूमन की जो कैपेसिटी है उसको बढ़ाइए, और ह्यूमन की जो कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, वो कैसे इंक्रीज होगा? वो तब इंक्रीज होगा जब हेल्थ, एजुकेशन और एक्सेस टू रिसोर्सेज उस पर हम लोग काम करेंगे। तो ये चार अप्रोच होती हैं हमारी Human Development की, फोर अप्रोचेस, ठीक है। अब बात करते हैं कि Human Development को मेजर कैसे किया जाता है। देखिए, Human Development को आप क्वांटिटेटिवली मेजर नहीं कर सकते, क्योंकि डेवलपमेंट क्वांटिटेटिव टर्म है ही नहीं, ये तो क्वालिटेटिव टर्म है। लेकिन क्वालिटेटिवली हम इसको कुछ कैसे मेजर कर सकते हैं, तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं Human Development इंडेक्स, ठीक है। तो ये रिपीट हो गया, मैंने ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। तो हम यहाँ पे health, education, access to resource मतलब पर कैपिटा इनकम की बात करते हैं, ठीक है। तो जब हेल्थ, जब आप हेल्थ की बात करते हो, किसकी बात करते हो, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, ठीक है, उसके बारे में बात करते हैं। लिटरेसी की हम लोग बात करते हैं, ठीक है, ऑलरेडी मैं करवा चुका हूं तो रिपीटेड हो जाएगा, इसको दोबारा से हम लोग नहीं करवाएंगे, ठीक है। तो जब हम लोग एक्सेस टू रिसोर्सेज की बात करते हैं तो हम लोग मतलब पर कैपिटा इनकम या वहाँ के जो जो रिसोर्सेज हैं, नेचुरल रिसोर्सेज हैं या जो फिजिकल रिसोर्सेज, जो भी रिसोर्सेज हैं, वहाँ पे कितने लोगों को एक्सेस है, और इसको हम किसमें मेजर करते हैं, यूएस डॉलर में हम इसको मेजर करते हैं। तो ये जो तीनों डायमेंशन होती है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, हेल्थ और एजुकेशन, तीनों का बराबर बराबर वेटेज हम लोगों ने यहाँ पे दिया है, ठीक है, बराबर बराबर वेटेज दिया है। अब यहाँ पे रैंकिंग कैसे डिसाइड होती है, देखिए रैंकिंग डिसाइड होती है स्कोर के हिसाब से, ठीक है। तो जीरो टू वन का स्कोर होता है, जितना स्कोर आपका वन के क्लोज होता है मतलब इतनी ही ज्यादा वहां पे हायर डेवलपमेंट है, और जितना स्कोर आपका जीरो के नियर होता है मतलब उतनी ही लो वहां पे डेवलपमेंट है। तो जिन कंट्रीज की जो स्कोर है जीरो पॉइंट नाइन एट के आसपास होता है, जीरो पॉइंट एट नाइन, वो अच्छी डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं। लेकिन जिनका स्कोर जो है zero point two three four होता है वो लो डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं, ठीक है, उसके बारे में बात करता है। हालांकि ये जो एच डी आई है, Human Development जो इंडेक्स है, जो जिसके अंदर ये मेजरमेंट हम लोग करते हैं, देखने में ऐसा लगता है कि ये बहुत बढ़िया अप्रोच है, लेकिन इस अप्रोच के अंदर भी कुछ कमियां हैं, आगे जानेंगे। देखिए क्या कहता है, yet it is not the most reliable measure. हर चीज के अंदर कुछ ना कुछ ड्रॉबैक्स होते हैं। This is because it does not say anything about the distribution. It does not say anything about distribution. Human Development Index only talks about the overall measurement of health, education and standard of living. It does not talk at all about the distribution. तो इसीलिए इसके अंदर भी कुछ कमियां हैं। तो इसके अंदर जो कमियां हैं उसको दूर करने के लिए हम लोग एक और इंडेक्स लेके आए, ठीक है, जो कि Human Development इंडेक्स से थोड़ा सा बेटर है, उससे बेटर है, जिसके अंदर हम लोग क्या क्या कंसिडर करते हैं। इसके अंदर हम लोग इसे कहते हैं, इसे मतलब ऊपर यहाँ पे मेंशन किया गया है, मैं थोड़ा नीचे आ गया, ठीक है, पॉवर्टी इंडेक्स, ठीक है, कहाँ चला गया हमारा, हाँ ठीक है, तो ये है हमारा ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स। तो Human Development इंडेक्स से जो बेटर हमारे पास मेजरमेंट है वो है human poverty index. Human poverty index का मतलब सिर्फ पैसा नहीं है, पैसे वाली पॉवर्टी के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, दूसरी पॉवर्टी के बारे में बात कर रहे हैं। हम यहाँ पे कुछ मेजरमेंट करते हैं, जैसे हम यहाँ पे बात करते हैं लिटरेसी के बारे में, हम यहाँ पे बात करते हैं क्लीन वाटर के बारे में, हम यहाँ पे बात करते हैं अंडरवेट, चिल्ड्रन के अंडरवेट के बारे में, चिल्ड्रन की हेल्थ कैसी है, ये सब चीजें हम लोग कंसिडर करते हैं ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स में, जहां पे हम लॉन्जेविटी की बात करते हैं, नॉलेज की बात करते हैं, डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की बात करते हैं, ठीक है। तो वहां के जो छोटे बच्चे हैं, ठीक है, उनकी एज के हिसाब से उनकी हाइट है कि नहीं, उनकी एज के हिसाब से उनका वेट है कि नहीं, है ना, वो, वो मालन्यूट्रिशन तो नहीं है, वो स्टंटेड तो नहीं है, वहां पे जो रहने वाले लोग हैं क्या उनको पीने के लिए क्लीन पानी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, वहां की जो अडल्ट पॉपुलेशन है क्या वो क्या वो इलिटरेट है, वो पढ़ी लिखी है, ये सब चीजें हम लोग यहाँ पे मेजर करते हैं, ठीक है। और आपका जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी तो है ही, ये सारी की सारी चीजें होती हैं आपका ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स के बारे में। तो इन चीजों से हमें पता लगता है कि ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स है actually this is a better index than the human development index, ठीक है। आगे कहता है researchers have found links between the level of corruption and the political freedom in a particular region, ठीक है। उसके लिए हम लोगों ने क्या लेके आए, पॉलिटिकल पॉवर्टी मतलब पॉलिटिकल फ्रीडम इंडेक्स। हालांकि ये कोई फॉर्मल इंडेक्स नहीं है। तो इनका कहना है कि किसी पर्टिकुलर रीजन के अंदर लोगों के पास जो डेवलपमेंट होती है, उनकी जो हेल्थ होती है, एजुकेशन होती है, वहां पे जो ओवरऑल पॉलिटिकल जो फ्रीडम होती है और वहां पे जो करप्शन होती है, इन सभी के अंदर लिंक होता है। इसीलिए हम लोगों को ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स से भी एक स्टेप आगे जाने की जरूरत है, ताकि हम लोगों को सोसाइटी की एक्चुअल पिक्चर मिल सके, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल दिया इन्होंने, भूटान का एग्जांपल दिया। भूटान में ग्रोस नेशनल हैप्पीनेस इंडेक्स निकाला जाता है। तो यहां पे ये लोग Human Development इंडेक्स और ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स से एक स्टेप आगे चले गए हैं, क्योंकि ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स के अंदर भी कुछ कमियां हैं। तो आपकी जो ग्रोस नेशनल हैप्पीनेस है, इसके अंदर क्या माना, इसके अंदर हम लोग कंसिडर करते हैं बहुत सारी चीजें। वहां पे एनवायरमेंट पे बहुत फोकस किया जाता है, एनवायरमेंट कैसा है, वहां की हवा कैसी है, एजुकेशन कैसी है, हेल्थ कैसी है, लोग आपस में ब्रदरहुड की फीलिंग है कि नहीं, सोशल कोहेजन की बात करता है, डिस्क्रिमिनेशन की बात करता है, वो सारी चीजें आपकी इंक्लूड होती हैं ह्यूमन ग्रोस नेशनल हैप्पीनेस के अंदर, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको और ज्यादा बियॉन्ड सोचना पड़ेगा। हालांकि अभी तो हमारे पास बहुत सारे इंडेक्स होते हैं, आपके पास जो है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स भी है, वो भी है हमारे पास। हमारे पास जो है आपका inequality adjusted human development index भी है, IHDI जिसको बोलते हैं, ठीक है। जेंडर, जेंडर इंडेक्स भी हमारे पास है, जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स, ये भी GII भी हमारे पास है। अभी तो हमारे पास बहुत सारे इंडेक्स आ गए हैं, लेकिन हर इंडेक्स के अंदर कुछ ना कुछ कमियां हैं, उसकी कुछ ना कुछ खास बातें हैं, ठीक है। Now let's compare the different countries on the basis of human development. कैसे हम लोग उसको मेजर करते हैं, देखिए कहता है international comparisons of the human development are interesting, size of the territory and per capita income are not directly related to the human development. किसी कंट्री का पर कैपिटा इनकम कितना है, उसका साइज कितना है, इससे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि उनकी डेवलपमेंट कैसी है। बहुत बड़ी कंट्री होते हुए भी उसकी अच्छी डेवलपमेंट हो सकती है, बहुत छोटी कंट्री होते हुए भी उसकी डेवलपमेंट बहुत बेकार भी हो सकती है। तो साइज और पर कैपिटा इनकम से डेवलपमेंट का एज सच कोई खास लेना देना नहीं है, हालांकि वो रिलेटेड हैं। जैसे, जैसे देखा गया है कि ओवरऑल जो कि जो छोटी कंट्री होती है वो बड़ी कंट्री से थोड़ा सा बेटर परफॉर्म करती हैं। बहुत बार ऐसा भी देखा गया है कि जो दिखने में गरीब कंट्री हैं वो दिखने में जो अमीर कंट्री हैं उनसे बढ़िया परफॉर्म करते हैं Human Development इंडेक्स में। यहाँ पे श्रीलंका का आप एग्जांपल ले सकते हो, ठीक है, बांग्लादेश का एग्जांपल ले सकते हो। श्रीलंका और बांग्लादेश दिखने में ऐसा लगता है कि वो इंडिया से गरीब कंट्री हैं क्योंकि उनका जीडीपी काफी कम है, उसके बावजूद भी Sri Lanka, Bangladesh, Myanmar, Trinidad and Tobago India से काफी अच्छा रैंक करती हैं Human Development इंडेक्स में। तो सिर्फ जीडीपी के फिगर होने का मतलब ये नहीं कि वहां पे Human Development भी बढ़िया हो। इसे हम आप लोग रीजनली भी काउंट कर सकते हो। जैसे जब हम इंडिया की बात करें, पंजाब और केरला का एग्जाम्पल ले सकते हो, गुजरात का एग्जाम्पल ले सकते हो। पंजाब और गुजरात की जीडीपी केरला की जीडीपी से काफी ज्यादा है, उनकी पर कैपिटा इनकम भी केरला की इनकम से ज्यादा है। उसके बावजूद भी केरला इन दोनों स्टेट से बहुत अच्छा परफॉर्म करता है जब आप एजुकेशन की बात करते हो, हेल्थ की बात करते हो, एम्पावरमेंट की बात करते हो, तो उनके साइज और पर कैपिटा इनकम से ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। तो Human Development इंडेक्स के अंदर बेसिकली हम लोगों ने अलग-अलग कंट्रीज को चार कैटेगरी में डिवाइड किया है। पहली कंट्री वो है जहां पे Human Development बहुत हाई लेवल का होता है, ठीक है, यहाँ पे लगभग 51 कंट्रीज आती हैं। दूसरी कंट्री वो होती है जिनमें Human Development index high level का होता है, जो उनका स्कोर जो है वो 0.701 से लेके 0.799 के बीच में होता है। यहाँ पे 55 कंट्रीज होती हैं। तीसरे नंबर पे आता है मीडियम लेवल और चौथे नंबर पे आता है लो लेवल, ठीक है। ये 2016 के बेसिस पे यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इतना ज़्यादा अब ये थोड़ा सा ज़्यादा फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन हो जाएगा, इतना ज़्यादा फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन हम लोगों को लेना नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले उन कंट्री के बारे में बात करता है जहाँ पे Human Development बहुत ही ज़्यादा हाई होता है, जैसे Norway, Australia, Switzerland, Germany, Denmark, ठीक है, Singapore, Netherland, Ireland, Iceland, Canada. ये वो कंट्री है जो Human Development इंडेक्स में बहुत टॉप के ऊपर रहती है। तो यहाँ पे आप health, education, women participation, political freedom, हर चीज़ में ये जो है बहुत टॉप पे होती हैं। ऐसी हमारे पास 51 कंट्रीज हैं। दूसरी जो आती है वो आती है हाई लेवल वाली कंट्री। तो इनका जो डेवलपमेंट है वो थोड़ा सा कम होता है as compare to these top countries. तो 55 कंट्रीज हमारे पास आती हैं। तो providing education and health care is an important government priority. इस तरह की कंट्री में एजुकेशन और हेल्थ बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है उन कंट्रीज को लेकर, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की जाती है सरकार के द्वारा यहाँ पे सोशल सेक्टर में, चाहे वो हेल्थ हो, एजुकेशन हो, ओल्ड एज हो, दुनिया भर की चीज़ें हैं। गुड गवर्नेंस के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जाता है इस तरह की कंट्रीज में, ठीक है।
इंडिया को आप यहाँ पे रैंक नहीं कर सकते हो। अगले पास जो, और ये जो ऐसी, जो ज़्यादातर ऐसी कंट्री होती हैं जो कि पहले इंपीरियल पावर्स हुआ करती थी, ठीक है, पहले इंपीरियल पावर्स हुआ करती थी, मतलब कॉलोनियल पावर्स हुआ करती थी। जैसे आप यहाँ पे स्पेन का एग्जाम्पल ले सकते हो, ठीक है, स्पेन का एग्जाम्पल ले सकते हो आप। यहाँ पे कुछ ईस्टर्न यूरोपियन कंट्री का एग्जाम्पल ले, जैसे आप यहाँ पे ऑस्ट्रिया का एग्जाम्पल ले सकते हो। ये हाई डेवलपमेंट वाली कंट्रीज हैं। हिस्टोरिकली पास्ट में ये कॉलोनियल कंट्रीज हुआ करती थी, ठीक है, इंपीरियल कंट्रीज हुआ करती थी, लेकिन अभी वो नहीं है, तो उतनी डेवलपमेंट नहीं है। ज़्यादातर यहाँ पे आपको जो है यूरोपियन कंट्रीज देखने को मिलती हैं, इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज, यूरोपियन कंट्रीज। तीसरा जो हमारे पास आता है दोस्तों, आता है मीडियम लेवल कंट्रीज। इस तरह की 41 कंट्रीज होती हैं। इंडिया को आप जो है कहीं ना कहीं इस, इस स्टेज में रख सकते हो, चाइना को स्टेज में रख सकते हो, फिलीपींस को रख सकते हो, ठीक है, इस स्टेज में रख सकते हो। तो ये वो कंट्री है बेसिकली जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद आज़ाद हुई थी, उनको फ्रीडम मिला था, ठीक है। या फिर यहाँ पे ऐसी कंट्री आती है जो पहले सोवियत यूनियन का पार्ट हुआ करता था, जैसे Central Asian country, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, वो सब कंट्रीज आप यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हो, बेलारूस एंड ऑल दैट, ठीक है। यहाँ की जो सरकारें होती हैं बेसिकली वो भी पीपल ओरिएंटेड पॉलिसी होती है ज़्यादातर उसमें, आ, लेकिन यहाँ की जो कंट्रीज में आप एक चीज़ नोटिस करोगे, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सोशल डाइवर्सिटी देखने को मिलती है इस तरह की कंट्री में। जैसे आप इंडिया की ही बात करो, इंडिया में बहुत ज़्यादा सोशल डाइवर्सिटी है, ठीक है। तो Human Development इंडेक्स में इंडिया का जो रैंक था 2006 में, ठीक है, वो कितना था? वो था 126, जो कि घट के 131 हो गया 2016 के अंदर। तो Human Development इंडेक्स में इंडिया बहुत पीछे है, ठीक है। तो ये लो डेवलपमेंट वाली कंट्रीज में, बल्कि इसको मैं बोलूंगा मीडियम में भी नहीं बोलूंगा, लो डेवलपमेंट। ऐसा आपको क्या लगता है, क्या कारण है इंडिया में इतनी लो डेवलपमेंट होने का? आप इसको अलग अलग एंगल से समझ सकते हो। इंडिया का जो है आप इसको इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से कवर कर सकते हो, ठीक है। आप इसको सोशल पर्सपेक्टिव से कवर कर सकते हो, आप इसको गवर्नेंस के लेवल पे भी कवर कर सकते हो, आप यहाँ पे जो हिस्टोरिकल एग्जाम्पल भी दे सकते हो ना, हिस्टोरिकल फैक्टर भी तो है, है ना। India was a colony for around 200 years and when Britishers left, India was one of the poorest country in the world. तो 70 years हुए हैं ना, we got the independence and we are doing a lot. So that is why historical जो चीज़ें थी अभी हमारा पीछा नहीं छोड़ रही हैं, इसलिए हम बहुत ज़्यादा बैकवर्ड भी हैं। तो सिर्फ वही रीज़न नहीं है, और भी बहुत सारे रीजंस हैं। गवर्नमेंट पॉलिसी जो हमारे यहाँ पे होती है, वहाँ पे हम लोग हेल्थ के ऊपर और एजुकेशन के ऊपर बहुत कम खर्चा करते हैं, बल्कि डिफेंस के ऊपर ज़्यादा खर्चा करते हैं, ठीक है। इन कंट्री की ये पहचान भी होती है, डिफेंस के ऊपर ज़्यादा खर्चा करते हैं rather than the education and health. उसके बाद आपकी आती हैं जो लो लेवल की कंट्री होती है, इस तरह की 41 कंट्रीज, यहाँ पे बेसिकली पॉलिटिकल टर्मोइल होता रहता है, लड़ाइयाँ वगैरह होती रहती हैं, है ना, टेररिस्ट एक्टिविटीज़ होती रहती हैं, सरकार वहाँ पे स्टेबल होती नहीं है, है ना, वो सारी चीज़ें यहाँ पे होती रहती हैं। तो ये कुछ चीज़ें हो गई। उसके अलावा कहता है कि international comparison of the human development can show some very interesting result. Often people tend to blame low level of human development on the culture of the people. देखिए कितना इंपॉर्टेंट फैक्टर है।
जब हम लोग कहीं पे लो, जैसे हम लोग अफ्रीका की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, जब अफ्रीका की बात करते हैं तो ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि अफ्रीका में जो लो Human Development है, जो लो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, वो इसीलिए है बिकॉज उनका कल्चर ऐसा है, वो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, वो अनअवेयर हैं, बैकवर्ड हैं, ऐसा सोचते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। ठीक है, अगर आप किसी रिलीजन को फॉलो करते हो, किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप उसकी वजह से अंडर डेवलप्ड हो। अगर कोई आपको ये बोलता है तो काफ़ी मिसलीडिंग क्लेम है, आप उस पर बिलीव मत करिए, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पे उसी कम्युनिटी, उसी रिलीजन के लोग काफ़ी पुअर हैं, लो डेवलपमेंट है, वहीं दूसरी जगह उसी कम्युनिटी और उसी रिलीजन के लोग काफ़ी high level of development enjoy करते हैं। तो इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है गवर्नमेंट पॉलिसी से, एजुकेशन से, हेल्थ से, life expectancy, freedom of choice, opportunities, उन सब चीज़ों से फर्क पड़ता है, ठीक है। To understand why a particular region keeps reporting low और high level of human development is the important to look for the pattern of the government. वही आपको मैंने बताया है ना, वहां का गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर कितना है, वो वेलफेयर पे कितना खर्च करती है, हेल्थ पे कितना खर्च है, एजुकेशन पे कितना खर्च करती है, वो आपको ढूंढना पड़ेगा। अगर उसको लो, अगर आपने वहां की लो डेवलपमेंट के बारे में जानना है, वहां का सोशल सेक्टर कैसा है, पॉलिटिकल एनवायरमेंट कैसा है, लोगों के पास फ्रीडम है कि नहीं, इन सारी चीजों से फर्क पड़ता है वहां की development rather than the religion और द पर्टिकुलर कम्युनिटी, ठीक है, उन चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। कहता है कि जहां पे low level of human development होती है वहां पे डिफेंस के ऊपर ज्यादा खर्चा किया जाता है rather than the social sector, जो ऑलरेडी हम लोग बात कर चुके हैं, ठीक है। तो ये था हमारा पूरा डेवलपमेंट वाला टॉपिक, डेवलपमेंट एंड ग्रोथ, ठीक है। तो जो कुछ एक्स्ट्रा इंडेक्स मैंने आपको बताए हैं, जैसे मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स आपको बताया है, inequality adjusted human development index आपको बताया है, जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स आपको बताया है, तो इस तरह के जो भी इंडेक्स हैं आप उसको सेपरेटली पढ़ सकते हो, ठीक है, और अपने नोट्स में लिख सकते हो, क्योंकि एग्जाम में काफ़ी पूछा जाता है ये फ्रॉम जीएस पेपर 3, ठीक है। और अगर यूएनडीपी वगैरह कोई या फिर नीति आयोग आ, इस तरह के कोई और अगर इंडेक्स लॉन्च करता है तो वो भी आपको पता होने चाहिए। तो दोस्तों इस चैप्टर में हम लोग इतना ही करेंगे, फिर हम लोग करेंगे कल दूसरे चैप्टर के बारे में, जहां पे हम लोग पढ़ने वाले हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के बारे में। इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब यह है कि प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर के बारे में काफ़ी डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि जीएस पेपर 3 के अंदर, ठीक है, और जीएस पेपर 1 के अंदर भी हम लोग इस चीज़ को कवर करते हैं, ठीक है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी और इकोनॉमी के अंदर भी। तो दोनों जो है सिलेबस थोड़ा सा ओवरलैप करता है, तो उसको हम लोग करेंगे अगले चैप्टर के अंदर। तो आज के लिए इतना ही, thank you very much, all the best and जय हिंद।